काम की बात। एक, बस में उल्टी आती है तो सीट पर अखबार रखकर बैठने से उल्टी नहीं आती। दो, अगर बाल झड़ते हों तो सौ ग्राम नारियल तेल में दस ग्राम देसी कपूर मिलाकर जड़ों में लगाएँ। तीन, निकसीर आने पर नाक में तुरंत देसी घी लगाना चाहिए। नाक से खून आना तुरंत बंद हो जाता है। चार, बच्चों का पेशाब ना उतरे तो स्नान घर में ले जाकर नल की टोटी खोल दे। पानी गिरने की आवाज़ सुनकर बच्चे का पेशाब उतर जाएगा। पाँच, कद बढ़ाने के लिए अश्वगंधा व मिश्री बराबर मात्रा में चूरन बनाकर रोज एक चम्मच भोजन के बाद लें। छह, दिन में दो बार खाना तो दो बार शौच भी जाना चाहिए, क्योंकि रुकावट ही रोग होता है। सात, आधा सर दर्द होने पर दर्द होने वाली साइड की नाक में दो माइनस तीन बूंद सरसों का तेल जोर से सूंघ लें। आठ, जुकाम होने पर सुहागे का फूल एक चम्मच गर्म पानी लेकर पी लें। पंद्रह मिनट में जुकाम गायब हो जाएगा। किस बीमारी में क्या खाएं? किडनी फेल होने का डर हो तो हरे धनिए का रस सुबह खाली पेट पिएं। पित्त की शिकायत का भय हो तो रोजाना सुबह शाम आंवले का रस पिएं। सर्दी जुकाम की संभावना हो तो नियमित रूप से कुछ दिन गुनगुने पानी में थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालकर पिएं। गंजा होने का भय हो तो बड़की जटाएं मसल कर नारियल के तेल में उबालकर छान कर रोजाना स्नान के पहले उस तेल की मालिश करें। दांत गिरने से बचाने हो तो फ्रिज और वाटर कूलर का पानी पीना बंद कर दें। डायबिटीज से बचाव के लिए तनाव मुक्त रहें, व्यायाम करें, रात को जल्दी सो जाएं, चीनी बिल्कुल ना खाएं। अगर खाना हो तो गुड़ खाएं। एसिडिटी से बचना हो तो दोपहर के भोजन के साथ लस्सी पिएं। कैंसर होने से बचना चाहते हो तो रोजाना कड़ी पत्ते का रस पीते रहें। सर्दी जुकाम की संभावना हो तो नियमित रूप से कुछ दिन गुनगुने पानी में थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालकर पिएं। गंजा होने का भय हो तो बड़की जटाएं मसल कर नारियल के तेल में उबालकर छान कर रोजाना स्नान के पहले उस तेल की मालिश करें। दांत गिरने से बचाने हो तो फ्रिज और वाटर कूलर का पानी पीना बंद कर दें। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।